जय हिंद साथियों, मैं इशार अहमद English Adhikari, जो कि competitioncommunity का ही एक पार्ट है, उसमें आप सभी नागरिकों का, आप सभी अभ्यर्थियों का और अभिभावकों का भी मैं जो है हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करना चाहता हूं। यहाँ मैंने दो शब्दों का चयन किया, दो शब्दों का उपयोग किया कि नागरिक और अभिभावक। हाँ साथियों, आप इस बात को जानते हैं कि जिस दिन से मध्य प्रदेश शासन ने पटवारी भर्ती परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी किया और जब नोटिफिकेशन जारी किया तो हमारे पूरे मध्य प्रदेश में एक वातावरण क्रिएट हो गया है, एक वेदर क्रिएट हो गया है, एक जो है क्षमा बन गई है उन अभ्यर्थियों के बीच जो कि पटवारी बनने के लिए एलिजिबल है। और वो ये सोचता है और ये जानता भी है कि हमें पटवारी बनना है मतलब बनना है, और उसके लिए वो जो है तैयारी करने के लिए भिड़ गया है। तो साथियों, तैयारी करना अनिवार्य है, पढ़ना अनिवार्य है, लेकिन पढ़ने के साथ-साथ, स्टडी के साथ-साथ हमें स्मार्ट स्टडी की भी ज़रूरत होगी। तो उसी के परिप्रेक्ष्य में आज के सत्र में मैं इशार अहमद आप लोगों के बीच लेके आया हूं एक रणनीति का सेशन, जिसमें आज 20 तारीख है, तो 20 तारीख से लेकर हमारी 15 मार्च, मतलब मार्च में परीक्षा होने वाली है, जनवरी में फॉर्म भराएगा, तो इस बीच में जो हमारी रणनीति होगी वो किस प्रकार से होगी उस पे जो है आज हम चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले हम एक शुभ विचार पे चर्चा करेंगे और ये दृढ़ संकल्पित होंगे कि हमें पटवारी बनना है मतलब बनना है। हमारा उद्देश्य सामने आना चाहिए इनके शुभ विचार पे, इनके अनमोल वचन पे। और आप इन्हें भली भांति जानते हैं। कैसे भली भांति जानते हैं? अगर भारत को परमाणु ऊर्जा में किसी ने सशक्त बनाया, जो कि हमारे लीडर रहे हैं, जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री रहे हैं, आदरणीय सम्माननीय स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी कहते हैं कि जीत उसी की होती है जिसे हारने का डर नहीं होता है। तो किसी भी प्रकार का डर, किसी भी प्रकार का मनसा नहीं रखना है दिमाग में कि पहले हमारा पटवारी का सिलेबस छोटा था, आज जो है लेंदी हो गया। भैया लेंदी हुआ है ना कि कठिन हुआ है, मैं ये बात बता दूं आपको, ठीक है। सबके लिए नया है, सिर्फ आपके लिए नया नहीं है। तो सब वैसी मेहनत कर रहे हैं जैसा आप मेहनत कर रहे हैं। तो अपनी रणनीति को बेहतर बनाएं जिससे कि हम स्मार्ट स्टडी कर पाएं और हम अपना उद्देश्य, गांव का राजा पटवारी बनने का उद्देश्य जो है उसे बेहतर तरीके से फुलफिल कर पाएं, पूर्ण कर पाएं, अपने लक्ष्य को साध के आगे बढ़ पाएं। क्लियर है? तो आइए ज़्यादा समय ना लेते हुए हम इस सत्र को बेहतर तरीके से समझें और जो है हम अपनी तैयारी को जारी रखें। क्लियर? आइए, देखो भाई, सबसे पहला सवाल, पूरे मध्य प्रदेश में ये सवाल गूंज रहा है। क्या गूंज रहा है? सर सिलेबस बढ़ा दिया है। अरे भाई सिलेबस बढ़ा दिया, ठीक है ना, तो सिलेबस competitioncommunity आपको English Adhikari कवर भी तो करा रही है, ठीक है। तो सिलेबस का चिंता नहीं करना है, चिंता ये करना है कि हमें कम समय में कैसे सिलेबस कवर कर लेना है। और कैसे कवर होगा आपका सिलेबस? तो कवर ऐसे होगा कि आपको आगे रहना पड़ेगा। अगर मान के चलो आप मैथ्स पढ़ रहे हैं तो मैथ्स पढ़ने से पहले आप उसकी प्रैक्टिस करें, और जब पढ़ाते रहें आप लोगों को रिकॉर्डेड लेक्चर्स में टीचर्स, तो आप साथ में पढ़ते भी रहें और अपना अप्रोच भी साधते रहें, अप्रोच भी सीखते रहें। मैं आप लोगों को ये बात बता दूं, किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं की मैथ्स में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपका अप्रोच, ना कि आप कितना उसको सजा धजा के चूँकि इसलिए ये सब सारी चीज़ों को करके पढ़ते हैं। तो चलिए इस पर चर्चा करने के, करने के लिए हमारे पास काफ़ी समय है, लेकिन जो है आज जो है हम प्रथम पायदान की चर्चा चालू करते हैं। इसमें क्या है भाई, जो कि विशेष मुद्दा है, विशेष सवाल है, वो क्या है कि भाई सिलेबस लेंदी हो गया। 2017 में देखा जाए तो क्या था, मैथ्स था, हिंदी था, कंप्यूटर था, जीके था और पंचायती राज थे, ठीक है। तो पंचायती राज महोदय जो है इस साल नहीं रहेंगे, ठीक है, ये जो है पिछली परीक्षा के लिए गुजर गया, मतलब पिछली परीक्षा के लिए जो है वो था। इस बार जो है पंचायती राज से प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे, क्लियर है। तो इनको तो देखना ही नहीं है, नहीं देखोगे ना कि पता चला पंचायती राज पढ़ रहे हैं, ठीक है। और पीसीएस वाले, आपका मान के चलिए MPPSC वाले तो पढ़ेंगे भाई, ठीक है। अब देखो यहाँ क्या हो जाता है हमारा, ये जो है आपका मैथ्स, हिंदी, कंप्यूटर और जीके वाले महोदय आपको यहाँ भी मिलेंगे। तो भाई ये तो सिमिलर हो गया ना, सिमिलर सिलेबस हो गया ना। अब बताना क्या चाह रहा हूँ इसमें, बताना ये चाह रहा हूँ मेरे साथियों कि जो भी व्यक्ति पढ़ा लिखा है और साथ में क्या कर रहा है, प्रतियोगी परीक्षाओं के टच में है, प्रतियोगी परीक्षाओं की प्रिपरेशन करना है। मैक्सिमम बच्चे तो आपका पीसीएस वाले देख रहे हैं, MPPSC वाले, है ना। तो MPPSC वाले बच्चे तो समझ गए कि ये तो कॉमन सिलेबस हो गया। तो आप भी समझिए जो कि आप, आप व्यापम का प्रिपरेशन कर रहे हैं या एसएससी का प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो ये वाला जो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है ये तो कॉमन है, इसको पहले से जो है निपटा के रख देना है। निपटा के रख देना है मतलब भाई पढ़ लेना है, है ना। ऐसा मत बोल देना कि सर निपटा के रख देना है मतलब क्या बोल रहे हैं। निपटा के रखने देने का तात्पर्य है साथियों कि इसका उपयोग जो है आप पहले कर लें ताकि आप इसमें कम समय लगा पाएं, ठीक है। कम समय लगाएंगे तो रिवीजन वाले पोर्शन में इसको यूज करते रहेंगे, ठीक। देखो उसके बाद आता है आपका साइंस, रीजनिंग, इंग्लिश और जनरल मैनेजमेंट। तो भाई जनरल मैनेजमेंट का चिंता को तो छोड़ ही दो, ठीक है, सबके लिए नया है, लेकिन मयूर कस्तूरी सर स्पेसिफिकली बहुत सारे रिसर्च और बहुत सारे आपके <clears throat> प्रयत्न के पश्चात आप लोगों को ये बेहतर तरीके से पढ़ा रहे हैं और उससे बाहर से प्रश्न नहीं पूछेगा, ये मैं बता दूं आपको। ठीक है, किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए हैं ये जनरल मैनेजमेंट से और किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ये सब सारी चर्चाओं पे जो है मयूर कस्तूरी के साथ, मयूर कस्तूरी सर के साथ आप बेहतर तरीके से जुड़े हुए हैं। ठीक है, उसके बाद आता है साइंस, रीजनिंग और इंग्लिश, ये तीन सब्जेक्ट्स हैं, तो इसको प्रॉपर वे पे फर्स्ट सेशन में जो है आप आराम से पढ़ते जाइए। अब ये फर्स्ट सेशन क्या होता है, देखो भाई, पढ़ रहे हैं आप दिन भर, क्लियर है, पढ़िए, बहुत अच्छी बात है पढ़ना, लेकिन हमारा पहला सेशन जो होता है ना, पहला सेशन से तात्पर्य यह है जो सवेरे उठते हैं, सवेरे उठ के पढ़ते हैं जो, ठीक है, सवेरे उठ के जो पढ़ते हैं वो व्यक्ति पहला सेशन अपनाएगा, एकदम फ्रेश माइंड से है, तो फ्रेश माइंड है तो उस समय दिमाग में अंदर जाने वाली चीज़ों को पढ़ना है। मतलब ये वाला पोर्शन आपके लिए नया नज़र आएगा तो इसको बेहतर तरीके से क्या करते रहना है, पढ़ते रहना है। ठीक, उसके बाद जो है आपका सेकंड सेशन में रिवीजन का पोर्शन रखिए। ठीक है, आराम से आगे सारी चीज़ें समझेंगे। फिर उसके बाद जब आप दूसरी सीटिंग, सीटिंग रखते हैं शाम का, तो शाम का सेशन में जो है आप इन सब जो है रिवीजन सेशन को स्टार्ट करें, जैसे कि मैंने बताया। अब ये बात आती है यहाँ उठ के कि जो है सर हमसे सवेरे उठ के पढ़ाई नहीं होता है, तब क्या करें? अरे तब क्या करें, जिसको जिस समय सूटेबल, सूटेबल लग रहा है उस समय पढ़े भाई। अगर जो बच्चा रात के पढ़ने का आदी है तो वो रात के उठ के पढ़े, कोई इशू नहीं है, अपना सवेरे सोने वाला सेशन बनाए। लेकिन जब वो फर्स्ट, अगर मान के चलो रात के जग के पढ़ने का आदत है, अब सवेरे पाँच बजे तक के हमने पढ़ा, पाँच बजे सो गए, उठ गए बारह बजे, तो बारह बजे से जो फ्रेश सेशन रहेगा ना, उसमें जो है नए सब्जेक्ट, नए सब्जेक्ट्स को पढ़ो। समझ रहे हैं ना क्या कहना चाह रहा हूँ? तो मेरे कहने का मतलब यह है ये साथियों, इन सभी का मूल मंत्र मैंने रख दिया है। तो आओ सबसे पहले यहाँ तक के तो थोड़ा बहुत दिमाग में आया, अब सारी चीज़ों को अब दिमाग में मैं पिरो दूंगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखो भाई, हमारी STRATEGY क्या होनी चाहिए? हमारा STRATEGY ये है कि सबसे पहला पटवारी बनना जो हमारा उद्देश्य है, गांव का राजा जो हमारा एम है, तो वो बनने के लिए हमें सबसे पहले सिलेबस कंप्लीट करना है। सिलेबस कंप्लीट करने आगे बताता हूँ, पेज रखा हूँ स्पेसिफिकली आप लोगों को कि क्या-क्या करना है, एक-एक चीज़ पहुँचाऊँगा। ठीक है, वो क्या बोलते हैं उसको इंग्लिश में कि स्पून टिप बोलते हैं ना जो, उस टाइप का आप लोगों को सारा चीज़ कवर कराऊंगा। तो इसको जो है ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। ठीक है, बहुत सारे बच्चे जो है ग्रामीण अंचल में रहते हैं, ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, तो उन्हें जो है बेहतर तरीके से क्या होता है, STRATEGY मालूम नहीं रहती है, और जब STRATEGY मालूम नहीं रहती है तो वो चूक जाता है। इंटरनेट तो पहुंच गया उसके पास, और इंटरनेट पहुंच गया तो आपका English Adhikari भी पहुंच गया, competitioncommunity भी पहुंच गया, तो English Adhikari और competitioncommunity पहुंच गया है तो इसको वहाँ तक के पहुँचा भी दो। मतलब ये कहना चाह रहा हूँ कि समाज के हर अंत-, अंतिम व्यक्ति तक के जो आपके रिश्तेदार लगते हैं, आपके जो मान के चलो कोई पहचान वाले लगते हैं उन तक के इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाइएगा भाई, ठीक है, ताकि वो STRATEGY अच्छे से समझ जाए, रणनीतिक रूप से पटवारी बने, ठीक है, हवा हवाई में नहीं होगा भाई, ठीक है, माइनस मार्किंग नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि तुक्का मार के आ गए, नहीं, हमें याद रखना है कि हम बिना परिश्रम के कोई चीज़ नहीं मिलती है, तो परिश्रम करने के लिए सही रणनीति का भी जरूर होना ज़रूरी है, तो सही रणनीति उन तक के ज़रूर पहुंचाए, ये कह-, मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ। क्लियर? देखो, तो सबसे पहले क्या करना है, पाठ्यक्रम पूर्ण करना है, जो कि मैंने स्टार्टिंग बताया। रिवीजन, रिवीजन कैसे होगा ये भी बताऊंगा, साथ में टेस्ट। अब आती है बात टेस्ट की, तो टेस्ट में हमेशा क्या होता है, बच्चा फंस जाता है, ठीक है देंगे कभी, देंगे कभी। ये बात मैं आप लोगों को बता दूं कि टेस्ट जो है यही जो है आप लोगों का रास्ता बनाएगा पटवारी बनने का। ये 5 स्टार दे दिया हूं भाई मैं, इसीलिए बना रहा हूं। टेस्ट आपको सबसे ज़्यादा देना है। अगर जनवरी में फॉर्म भरा रहा है, आज 20 तारीख है और मार्च में 15 तारीख को जो है पेपर होने वाला है, तो इस बीच में आप लोग का सबसे बड़ा रामबाण अगर उपयोग में आएगा तो वो होगा टेस्ट। क्यों? जब आप टेस्ट देने बैठेंगे, सिलेबस कंप्लीट करने के बाद सिलेबस आप लोगों का कवर हो जाएगा, तो आप बैठेंगे इसमें टेस्ट में, तो आप लोगों को अपनी कमियां नज़र आएगी, और जब आप लोगों को अपनी कमियां नज़र आएगी तो आपके दिमाग में डाउट उत्पन्न होगा कि मैं जो है ये वाला पोर्शन को पढ़ा हूँ कि नहीं पढ़ा हूँ, मैं इस पोर्शन को जाना हूँ कि नहीं जाना हूँ, अगर पढ़ा हूँ और अगर जाना हूँ तो मेरे से क्यों नहीं बन रहा है। तो ये आपके दिमाग में बार-बार क्लिक होगा और जो है आप उसको रिवीजन सेशन में, रिवीजन सेशन तो चलते रहेगा, तो रिवीजन सेशन में आप उसको क्या करोगे, पढ़ोगे बेहतर तरीके से। तो ये धीरे-धीरे आप क्या हो रहे हो, अपग्रेड हो रहे हो। फिर उसके बाद अपनी भाषा में नोट्स बनाना है भाई। देखो, कोई आपका पेपर कॉपी को चेक करने के लिए आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है। कोई स्कूल कॉलेज में पढ़ रहे हो क्या कि कॉपी चेक कराना है आपको, ठीक है, कि फूल फुलवारी बना रहे हो और मतलब, मतलब समझ रहे हो ना कि खाली डिज़ाइन बनाते हुए बैठे हुए हैं या एक एक चीज़ को नाप नाप के लिख रहे हैं कि मेंस रिटर्न लिखना है। कोई रिटर्न विटर्न नहीं है भाई इसमें, मैं आप लोगों को बता दूं तो आप लोगों को टिक मारना है और अपना सिलेक्शन लेना है। तो आप लोगों को बेहतर तरीके से याद करना होगा और अपने नोट्स में उसको पढ़ना होगा। सब बता रहा हूँ, ये हमारे चार की पॉइंट्स है जो कि हमें करना है। ये चार अगर कर लिए तो पटवारी बनना सुनिश्चित हो जाएगा, निश्चित हो जाएगा, बिल्कुल जो है दृढ़ संकल्पित होकर इन चार चीज़ों को याद रखना हमारे लिए अनिवार्य है। अब जो है साथियों, हमारा STRATEGY नंबर 1 है पाठ्यक्रम को पूरा करना, ठीक है। आइए वापस मैं आप लोगों को पहले पेज की ओर लेके जाता हूँ। कहाँ है महोदय ये? अब गौर से समझना है, ठीक। देखो, मैथ्स, हिंदी, कंप्यूटर, जीके, इनको भूल जाओ भाई, ये गुजर गए, मतलब ये गुजरे नहीं है, मतलब ये क्या हो गए हैं, परीक्षा से गुजर गए हैं। परीक्षा में ये नहीं पूछने वाले हैं, इसलिए बोल रहा हूँ भाई, हैं गुजर गए तो ये मत बोल देना सर कैसे गुजर गए बोल दिए, ठीक है। हमारे आदरणीय सम्माननीय महात्मा गांधी का सपना ही, ठीक। तो अब आते हैं कि मैथ्स, हिंदी, कंप्यूटर और जीके, ये वाला पोर्शन पहले से पता था, तो जो तैयारी कर रहा है वो ये वाले पोर्शन को क्या करेगा, रिवीजन सेशन में लेके आएगा। बताया था दो सीटिंग कि एक सीटिंग फ्रेश माइंड से, चाहे रात सवेरे पाँच बजे सो रहे हो तो बारह बजे तो उठ ही जाओगे, ऐसा तो नहीं है कि रात के बारह बजे उठ रहे हो फिर पढ़ रहे हो, ठीक है, ऐसे वाले सिलेक्शन नहीं होगा भाई। अभी सब चीज़ को त्यागो, सारी चीज़ों को त्यागो, सिर्फ और सिर्फ एक ही लक्ष्य होना चाहिए, टारगेट होना चाहिए, वो है पटवारी। अब कैसे होगा ये? <clears throat> देखो, तो मैथ्स वाले पोर्शन और हिंदी वाला पोर्शन, कंप्यूटर वाला पोर्शन और जीके वाला। जीके जीएस में क्या आएगा आपका, उसमें आपका मिसलेनियस भी है जो मैं डील करूंगा, चिंता मत करो। उसके बाद जो है आपका पॉलिटी से प्रश्न पूछेगा, फिर आपका क्या बोलते हैं, अ, हिस्ट्री हो गया है ना, और उसके बाद ज्योग्राफी हो गया, ये सब सारे पोर्शन से आप सबको से प्रश्न पूछेगा, तो उसको धीरे धीरे चलाते रहना है, ठीक है। रिवीजन सेशन में याद रखिएगा, थोड़े पढ़े लिखे लोग ही देख रहे होंगे इसको, ठीक है, जो एलिजिबल होगा वो देख रहा होगा, है ना। फिर उसके बाद अब आ जाते हैं अपन लोग नए चीज़ों के लिए। कहाँ गए महोदय, ये चार लोग नए हैं भाई, है ना, ये लोग आए हैं, इन लोग को सम्मान देना है, इन लोग को सम्मान देना है। तो साइंस वाला पोर्शन गणेश सर पढ़ा रहे हैं, गणेश आदित्य सर। साइंस वाले पोर्शन को अच्छे तरीके से मेज़र करो, साइंस वाले पोर्शन को अच्छे तरीके से पढ़ो अभी, ठीक है, अभी समय है तो कवर कर लिए। कवर करने के बाद आज मतलब अगर कोई टॉपिक पढ़े हो, मान के चलो हृदय पढ़े आज, हृदय से जो प्रश्न पूछे जाने हैं वो जान गए, तो कल उसको रिवाइज करना है, ना कि आज ही रिवाइज कर रहे हैं, ठीक है। तो कल वाले पोर्शन में उसको रिवीजन में रखे, कल जो पढ़े उसको परसों रिवाइज करना है, मतलब स्टेप बाय स्टेप फूक फूक के कदम हमको रखना है। क्लियर? ठीक। अब देखो रीजनिंग, रीजनिंग वाला धीरज सर आप लोगों को डील करेंगे, तो रीजनिंग का पोर्शन आप लोगों को कवर करना है, ठीक है, उनकी क्लास को। और ये बता दूं मैं आपको, अगर गणेश सर से पढ़ रहे हैं तो गणेश सर, गणेश आदित्य सर से पढ़ रहे हैं तो एक ही चीज़ से पढ़ना है। बार बार बता दूं, आपके पास एक नोट्स है या आपके पास कोई सा मतलब ल्यूसेंट है या कोई मार्केट में मिलने वाली पुस्तकें हैं, तो उसमें जो है हाईलाइटर से सिर्फ और सिर्फ मार्क करते जाना है। और जो मैं बताया आप लोगों की अपनी भाषा में नोट्स बनाना है तो नोट्स भी बनाइए और साथ में हाईलाइटर में मेंशन करते रहिए कि मेरे को परीक्षा के पहले अगर रिवीजन करने के लिए बैठूँ तो मेरे को वही चीज़ दिखना चाहिए, उसके सिवा दूसरा चीज़ नहीं दिखना चाहिए, क्योंकि मेरे दिमाग में सेट है कि फला चीज़ मैंने पढ़ी थी और आज जो है वो मेरे दिमाग से गुजर के जा रही है, हाँ उस समय तो मैं फला चीज़ पढ़ा था, है ना। ऐसी सारी चीज़ें हमारे दिमाग में सेट होना चाहिए। देन उसके बाद इंग्लिश अजीत सर पढ़ाएंगे, आप इंग्लिश पढ़ेंगे, उसमें जनरल मैनेजमेंट बताया बार बार, मयूर कस्तूरी सर जी जो है इसके लिए आप लोगों के लिए मेहनत कर चुके हैं, आप लोगों को रिकॉर्डेड लेक्चर्स प्रॉपर मिलते जाएंगे, तो जो है इतना पोर्शन आप लोगों का कवर हो गया, है ना। बार बार बोल रहा हूँ, जनरल मैनेजमेंट बहुत ही बेहतर तरीके से इसके कंटेंट बनाए गए हैं, क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है। तो ये ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा ताकि भाई हर व्यक्ति को वो पहुँचे, ताकि जो है वो अपनी तैयारी को बेहतर से और बेहतर बना सके। क्लियर? चलो तो ये हो गया हमारा सिलेबस, ठीक है। कहाँ थे भाई, यहाँ थे क्या? ठीक है, पाठ्यक्रम पूर्ण करना है तो पाठ्यक्रम का बताया, सबसे पहले लिख देता हूँ भैया, ठीक है। फ्रेश माइंड से फर्स्ट सीटिंग होगी, ठीक है, आपका फर्स्ट सीटिंग होगी जिसमें कि आपको वो सब्जेक्ट पढ़ना है जो नए हैं, ठीक है, न्यू सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं आपको, क्लियर। फिर उसके बाद आपका सेकंड सेशन रहेगा, ये हो गया आपका फ्रेश माइंड से, ये मैं आप लोगों के लिए मिटाल देता हूँ ये वाला पोर्शन। अरे रे रे रे, बोर्ड महोदय नाराज बहुत जल्दी होते हैं, ठीक है। देखो भाई सेकंड सेशन में जो हमारा रहेगा, फर्स्ट सेशन हो गया, फर्स्ट सीटिंग हो गया, पहले फ्रेश माइंड से पढ़ना है, ठीक है। फिर यहाँ तो लिखूंगा नहीं कि बेकार माइंड से, तो फर्स्ट सेशन हो गया। फिर सेकंड सेशन क्या होना चाहिए हमारा, ठीक, क्या क्या लिखा रहा है भाई, यहाँ से फोकस कम हो जाता है साथियों थोड़ा, ठीक है। तो उसके बाद सेकंड सेशन में क्या होगा हमारा, सेकंड सेशन में ये होगा जो हमको रिवीजन करना है, रिवीजन करने वाले पोर्शन को हमको सेशन, सेकंड सेशन में रखना है। और साथ में अपनी भाषा में नोट्स बनाते रहना, नोट्स बनते रहना चाहिए अपनी भाषा में, नोट्स अनिवार्य है। ये नो लिखा गया है यहाँ पर जो है आपका नोट्स रहेगा, है ना। नोट्स बनाते रहना, मार्कर से हाइलाइटर से उस चीज़ को मेंशन करते रहना। तो सिलेबस सबसे पहले कंप्लीट करो। मान के चलो आज 20 तारीख है, ठीक है, आपने टारगेट किया कि मेरे को अगले 20 जनवरी तक के, ठीक है, 20 दिसंबर है अभी, 20 जनवरी तक के मेरे को कंप्लीट करना है, तो ये वाला पोर्शन जो है आपको फर्स्ट सेशन और सेकंड सेशन में अपना सिलेबस कंप्लीट करिए। थोड़ा सा और आगे बढ़ा लें, अगर मान के चलो आपको 20 जनवरी तक के का भी लोड लग रहा है तो आप इसको लेके चले जाओ फरवरी फर्स्ट वीक तक के, ठीक है, फरवरी फर्स्ट वीक तक के लेके चले जाओ, फरवरी, अरे यार फरवरी फर्स्ट वीक तक के आपका ये चले जाएगा। तो ये चीज़ हमें याद रखना है। अगला बढ़े, देखो भाई यहाँ हमारे महोदय जितने भी आदरणीय सम्माननीय हमारे फैकल्टीज़ हैं, आप देख सकते हैं कि आपको ऋषभ सर पॉलिटी पढ़ाएंगे, उसके बाद धीरज सर है रीजनिंग पढ़ाएंगे, सारा चीज़ कंप्लीट होने वाला है, याद रखिएगा, एक भी पोर्शन आप लोगों का नहीं छूटेगा, क्लियर। उसके बाद क्या हो गया, हमारे अजीत सर इंग्लिश पढ़ाएंगे, अनु मैम आपको बड़े मनमोहक अंदाज में अनुमा जो है आप लोगों को पढ़ा रही हैं हिंदी, क्लियर। उसके बाद है हमारे मैनेज जनरल मैनेजमेंट पढ़ा रहे हैं मयूर कस्तूरी सर। उसके बाद ये महोदय हैं जो आपको मिसलेनियस पढ़ाएंगे, यहाँ खड़े हैं, ठीक है। उसके बाद आपको गणेश आदित्य सर जो है वो पढ़ाने वाले हैं साइंस, मिथुन सर मैथ्स पढ़ा ही रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे जो है हमें सारा पोर्शन जो है बेहतर तरीके से कवर करना है, क्लियर। किनके साथ, तो हमारे सभी आदरणीय सम्माननीय फैकल्टीज़ के साथ, क्लियर है। अब देखो साथियों, अब आता है रिवीजन का। तो मैं बताया हूँ कि रिवीजन हमको कब करना है मालूम है, रोज। इसका आदत डाल लो, भले ही मन ना करे, मन नहीं करता है, मन नहीं मानता है कि उसी चीज़ को वापस कैसे पढ़ें, <laughs> लेकिन नहीं, कल की चीज़ों को जो है हमें मान के चलो आज जो है 20 तारीख है, 20 तारीख को जो चीज़ पढ़े हैं उसको 21 तारीख को सेकंड सेकंड जो हमारा सीटिंग होगा, सेकंड जो हमारा सेशन होगा, उसमें कंप्लीट कर लेना है रिवीजन करके। फिर उसके बाद 21 को जो पढ़े उसके लिए हमें 22 तारीख को आ जाना है और 22 तारीख को 21 वाले को जो है हमें, हमें जो है सेकंड सेशन में कंप्लीट कर लेना है। क्लियर है? रिवीजन मस्ट है, जितना पढ़ रहे हैं रिवीजन करिए, रिवीजन पढ़ रहे हैं रिवीजन करिए, तो रिवीजन जो है उसकी आदत डाल लीजिए, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा थर्ड और सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट पोर्शन, वो है टेस्ट। तो जैसे ही मान के चलो, मैं बताया अभी थोड़ी देर पहले कि आज है 20 दिसंबर और कल होगी, मान के चलो कल नहीं भाई, मतलब अगले महीने होगी 20 जनवरी। तो ये जो 20 दिसंबर से 20 जनवरी का जो पूर्व समय है, इस समय तक के अगर हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाता है तो ये बेस्ट है। लेकिन अगर ये 20 दिसंबर को कंप्लीट नहीं होता है तो आगे ले लिए भाई, बहुत सारे लोगों के लिए मुश्किल होगी, ठीक है, सब लोगों को लेके चलना है। तो कहने का तात्पर्य है कि उसने निर्धारित कर दिया कि आज 20 तारीख है और मेरे को जो है फर्स्ट ऑफ फरवरी से मेरे को स्टार्ट क्या करना है, कंप्लीट कर लेना है। तो हमारा जो सबसे पहला उद्देश्य होगा, जब हम अपना सिलेबस कंप्लीट कर लें, रिवीजन करना हमारा चल ही रहा है, रिवीजन चलते रहेगा कंटिन्यू, तो हमारा सबसे पहला जो हमारा टारगेट होना चाहिए वो होगा टेस्ट सीरीज, मॉक टेस्ट, जो कि ऐसा नहीं है कि एक स्पेसिफिक टारगेट लेके जो है टेस्ट देना है कि हमें जो है बहुत सारी मार्केट में बुक्स हैं और साथ में बहुत सारे टेस्ट हो रहे हैं, तो कोई सा भी टेस्ट आप ज्वाइन करें और टेस्ट लगाना स्टार्ट करें। जैसे आप लोगों का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, और जैसे आप लोगों का सिलेबस कंप्लीट हुआ ना साथियों, आप टेस्ट देना स्टार्ट करेंगे ना, तो आप लोगों के सामने नज़र आने लगेगा वीक पोर्शन। कौन सा पोर्शन आने लगेगा, ठीक है, ऐसे ही सुन लीजिए, ठीक है, गौर से सुनिए सारी चीज़ें। कौन सा वीक पोर्शन आएगा, चलो एक उदाहरण ले लेते हैं भाई, आओ। तो साथियों आइए कुछ आसानी से इसे समझ लेते हैं। देखो भाई, मान के चलो कि भारतीय भूगोल के परिप्रेक्ष्य से एक प्रश्न हम लेते हैं जो आसान सा हमेशा परीक्षाओं में दोहरा जा, दोहराया जाता है कि भारत का अक्षांशीय विस्तार क्या है, भारत का लेटीट्यूड पोजीशन क्या है। तो लेटीट्यूड पोजीशन हमको मालूम है कि 8 डिग्री 4 मिनट ऐसा प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है, और आपका 37 डिग्री आपका 6 मिनट ऐसा प्रश्न आप लोगों को आपने, आपने मतलब तैयारी करते समय याद किया, ठीक है। तो मुख्य भूमि का सबसे दक्षिणतम बिंदु अगर कहा जाए भारत का तो वह है 8 डिग्री 4 मिनट। उसके बाद अगर देखें तो आपका 37 डिग्री 6 मिनट जो है उत्तरी बिंदु है सबसे। अब इसमें से ये प्रश्न पूछ दिया आप लोगों से, जब आप टेस्ट देते रहेंगे तो टेस्ट में पूछेगा कि भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु क्या है, तो हमें याद होना चाहिए कि कन्याकुमारी कैप कैमोरिन है जो है आपका भारत का सबसे मुख्य भूमि का सबसे साउदर्न मोस्ट पॉइंट जो है, है ना। तो ऐसी चीज़ें सामने आएगी जब आप टेस्ट देते रहोगे। मेरे बताने का तात्पर्य यह है कि टेस्ट जो है वो हमें आकलित करने पे मजबूर कर देता है कि हम पढ़े तो हैं उस पोर्शन को, लेकिन कौन-कौन सा पोर्शन छूट गया, ठीक है, पढ़ते तो रहते हैं, और तो हमें कौन-कौन सा पोर्शन जो छूट गया है हमारा, उसको हम बेहतर तरीके से कैसे रिवाइज कर सकें, कैसे हम वापस अपने दिमाग में ला सकें। और कई बार ऐसा होता है कि हमारे दिमाग में वो सारी चीज़ें पढ़ी गई रहती हैं पहले से, मतलब हमारे द्वारा पढ़ी जा चुकी रहती हैं, लेकिन जो है परीक्षा के समय में याद नहीं आता है। तो परीक्षा से पहले परीक्षा जैसा वातावरण पाने के लिए हमें टेस्ट देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, हमारे लिए अनिवार्य है टेस्ट देना किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं को निकालने के लिए। क्लियर है? चलो अब आगे बढ़ते हैं। टेस्ट सीरीज का आपको समझ में आया कि टेस्ट तो ऐसा है भाई, मैं बार-बार बोल रहा हूं कि टेस्ट जो है दिलाते रहो, कंटिन्यू दिलाते रहो, जैसे सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाता है। क्लियर? ठीक है। अब अगला आता है हमारा अपनी भाषा में नोट्स तैयार करना। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। मैं ये बताऊं मेरे को आप कि आपको क्या मेंस लिखना है अभी, ठीक है। पीसीएस के छात्र लोग इस चीज़ से थोड़ा सा दूर रहें, ठीक है, मतलब इसलिए क्योंकि उनको कभी ना कभी मेंस लिखना है, <clears throat> ठीक है। लेकिन one day exam, one day exam में हमारा सबसे पहला टारगेट जाना चाहिए, पहला हमारा दिमाग जाना चाहिए कि हमें लिखना तो है नहीं भाई, और जब लिखना नहीं है तो भारी भारी सुदृढ़, भारी भारी अकालित जो भाषाएं हैं उसका उपयोग ना करें, ठीक है। तो हमारा सबसे पहला उद्देश्य होना चाहिए कि हमें अगर समझ में आ रहा है कि अगर कैप कैमोरिन को सिर्फ कैप से याद हो जा रहा है या कैमोरिन से याद हो जा रहा है, तो भाई कैमोरिन लिख दो ना, क्योंकि हमारे दिमाग में वो स्टॉक होगा कि भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कैप कैमोरिन, ठीक है, मुख्य भूमि का सबसे दक्षिणतम बिंदु कैप कैमोरिन, ठीक है। तो ऐसी सब सारी चीज़ों को अपनी भाषा में लिखना है, और साथ में अगर नोट्स नहीं बना पा रहे हैं तो अपनी भाषा में पुस्तक में गोद गोद के पढ़ो, क्योंकि वो पुस्तक को ये अपने आगे आने वाले जनरेशन के लिए मत छोड़ो। पटवारी बनना है मतलब बनना है, ठीक है। पता चला उसको संजो के रखे हैं, उसको फ्रेम करा के रखना है कि हमें जो है इसको आगे की जनरेशन को दे, देना है। मत करो भाई ऐसा पाप, ठीक है। पुस्तक मिला है तो पुस्तक में आप गोद सकते हैं, पुस्तक में आप लिख सकते हैं, आपका पुस्तक कोई नहीं चेक करने वाला है, आपके नोट्स कोई चेक नहीं करने वाला है। आपको जिस लैंग्वेज में, जिस भाषा में आप अगर तमिल, तेलुगु, सिंधी, बोडो, जिस भारत के संविधान के 22 भाषा अगर आपको आती है, वो आपको समझ में आता है, तो उस भाषा में लिखो। मतलब ये कहना चाह रहा हूँ साथियों मैं कि किसी भी प्रकार से ये ना रहे कि मुझे समझ नहीं आ रहा है। मैं जब अपनी भाषा में लिखूंगा तो वही चीज़ मुझे समझ में आएगी। क्लियर है? ठीक है।
अब देखो, एक इसमें आसान सा उदाहरण समझ लेते हैं। ये मान के चलो हमारे बुक महोदय हैं, ठीक है, कुछ इसी प्रकार से रहते हैं भाई बुक महोदय, है ना। ये कुछ स्पेसिफिक टॉपिक है, ये लाइन्स है लिखाई हुई है, मतलब लाइन्स नहीं, लिखा हुआ लाइन है ना। ये जो है आपके <clears throat> हिंदी में लिखाई है, इंग्लिश में लिखाई है, किसी भी चीज़ में लिखाई है, ठीक है। तो अब ये लगता है हमें कि ये वाला पोर्शन जो है ये परीक्षा में पूछा गया है, ये परीक्षा में पूछा गया है, ये परीक्षा में पूछा जा सकता है। ये वाला पोर्शन जो है ऐसा लगता है मुझे कि कहीं ना कहीं किसी परीक्षा में मैंने जो है पूछा गया, देखा है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व किया है, ठीक है। अब मान के चलो भारत में चुनावी वातावरण बहुत ही बना हुआ है, मेरे भारत मध्य प्रदेश के बाजू में गुजरात रहता है, वहाँ से जो है प्रश्न पूछा जा सकता है कुछ भी, कच्छ, सौराष्ट्र, जो रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख, या आपका लोथल, या आपका कालीबंगान, सारे कालीबंगान तो राजस्थान में है भाई, धोखे से निकल गया, लोथल हो गया, धौलावीरा हो गया, जो भी है, तो यहाँ से पूछा जा सकता है। तो इसको थोड़ा मार्क कर लेता हूँ मैं। तो ऐसे सदुपयोग करना है। और साथ में अगर नहीं याद हो रहा है तो अपने पुस्तक के कॉर्नर में यहाँ लिख लो ना भाई, कोई नहीं चेक करने आने वाला है, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें अपने पास रखो ताकि जब आप सो रहे हो रात के और आपको पढ़ने का मूड हुआ तो आप खोल के बैठें तो आपको सिर्फ पुस्तक में लिखी हुई चीज़ें याद मतलब दिखे ना, साथ में आपका एफर्ट भी उसमें दिखाई दे, साथ में आप लोगों को उसमें जो है दिखाई दे कि हमने क्या पढ़ा था और हमने लिखा क्या था। समझ रहे हैं ना मेरी बात, क्लियर? तो साथियों इस प्रकार से हमारी STRATEGY होने वाली है। तो ये चार चरणों का, इन चार बातों का बेहतर तरीके से ध्यान दें और मैं आप लोगों के बीच आता रहूँगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहें, क्योंकि English Adhikari जो कि competitioncommunity का ही एक भाग है, आप लोगों को सारा syllabus free of cost provide करा रहा है पूरे मध्य प्रदेश में। क्लियर है? तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, इस वीडियो पे जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बुलाइए, अभिभावकों को भी इसे भेजिए ताकि वो अभिभावक किसी प्रकार से, किसी भी प्रकार से कोई चूक ना करें और जो है बच्चों की तैयारी बेहतर तरीके से इसमें करवा सकें। क्लियर है? तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो इसी के साथ साथियों आज का हमारा जो ये सत्र है कंप्लीट होता है। तो सारी बातों को बेहतर तरीके से अपने मनस पटल पे, अपने दिमाग में, अपने बुद्धि में बेहतर तरीके से जमाएं और साथ में याद रखिएगा, दृढ़ संकल्पित रहे, रहिएगा, पटवारी बनने के लिए गांव का राजा बनना है मतलब बनना है। क्लियर है? इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।